वेलकम टू आबर यूट्यूब चैनल कंप्यूटर टैक्स वालिफशन मैराज पाठक और आज जो जो सेशन है हमारा वो लेशन 13 लेशन 13 में आज हम लोग जानेंगे रिसिप्ट यानि रसीद या परची काटना ठीक है इसी को हम GST विलिंग भी कहते हैं इसी को हम बिलिंग कहते हैं कई नाम से यह जाना जाता है ठीक है पिछले वीडियो में मैंने आपको जर्नल इंट्री करना बताया था कि आप किस तरह से जर्नल की इंट्री करते हैं आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप रिसिप्ट की इंट्री किस तरह से करते हैं कोई दुकानदार सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और अपने फैमिली फ्रेंट्स ग्रूप के साथ जरूर इसे सेर करें ताकि उन्हें कंप्यूटर एजुकेशन से रिलेटेड ठीक है और एकाउंट्स विथ जी अस्टी के रिलेटेड कोई इसू ना रहे ठीक है तो जल से जल ह पहले आपको डिस्प्ले और डेबुक यानि शॉटकट डीडी को प्रेस करते हुए आ जाना है ठीक है तो जैसे ही आप आते हैं आप यहां सबसे पहले देख लेंगे कि जो हमारा पर्चेज है यानि सेंडरी क्रेडिटर लबकूस था और सेंडरी डेबिटर हमारा यानि से लबाला जो है बजरंग कंप्यूटर था अब ऐसे ही आप हिसाब कर सकते हैं यहां पर ठीक है आपको कहीं जाने का ज़रुरत नहीं है किसी से पूछने का ज़रुरत नहीं है आप ऐसे ही यहां केल्कुलेशन कीजिए पर्चेज कितने का हुआ है तो पर्चेज 43,838 रुप कस्टमर ने 40,000 रुपया ही दिया है तो ड्यू कितना रह गया तो 3,838 रुपया असी पैसा ठीक है तो आप जर्णल पर जाके आप इंटर करके यहां पर चेक कर पाएंगे आप देख सकते हैं 40 रुपय पेमेंट हो चुका है और कितना ड्यू बचा है 3,838 रुपया और अस एक्चुल में जो ड्यू है वो 3,838 रुपया असी पैसा है तो दुकानदार क्या करेगा मुझे इतना रुपय का बिल भेजेगा ठीक है कि आपका यह पेमेंट ड्यू है और मैं इसके बतले आपको पेमेंट करूं ठीक है तो इसके लिए हम समझ गया है सबसे पहरे तो रख लेना है ठीक है और इन ही चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है क्योंकि इसका मतलब यह नहीं है कि 38,38 रुपया असी पैसा का बिल है और जो दुकानदार है हमको अगर 4000 या 5000 का बिल भेज दे तो आप उसे ड्यू समझ के उसे दे दिजेगा जबकि आपको यहां प मुझे कितने का बिल भेजेगा 38,38 रुपया असी पैसे का ठीक है तो बैक करेंगे हम और सिंपल आपको आना है कहां एकाउंटिंग भोचर आप यहां पे इंडर कर देना इंडर जैसे ही आप करोगे आपके सामने जॉर्णल दिखाई दे रहा है आप थोरा से इसके उपर सक्वराइब आपको यहां दिखाई देगा App 6 और App 6 का मतलब होता है रिसीप्ट ठीक,ए, एप 6 का मतलब होगा रिसीप्ट और रिसीप्ट का मतलब होता है परची काटना या बिल करना ठीक है या बिल बना के देना ठीक है आप देख सकते हैं tele accounts work में रिस एसीप्ट ग्र्य या फिर परची काटना और टेली यार्पी 9 में उधारी बकायारासी रिसिप्ट एस्टेप बाइस्टेप आपको हिंदी में बताया गया है आप लोग पूरे वीडियो को देखें पूरे वीडियो में बने रहे हैं बिना स्किप किये क्योंकि बीच बीच में आपको थेओरी भी इसी के साथ include है मैं थेओरी अलग से नहीं परहा रहा हूं ठीक है आपको थेओरी बिद लैब आपको टोटल आपको ओनलाइन में हाँ पर मिल रहा है ठीक है तो देखिए रिसिप्ट के लिए क्या करेगा सबसे पहले आपको एप 6 पर क्लिक करेंगे आपके सामने रिसि कि आप उसको चेक कर सकते हैं पर देखिए रिसिप्ट कॉन काटेगा यानि परची जो है आपका जो बिल है क्यों काटेगा दुकांदार या अहीं दुकांदार है और वही आपको काट सकता है ठीक है ऐसा नहीं कि ग्राहक ही उल्टा दुकांदार को बिल देगा तो बिल जब भी देगा तो कौन देगा तो सेंडरी क्रेडिटर देगा यह चीज आपको ध्यान में रखना है कि बिल जब भी देगा तो कौन देगा तो सेंडरी डेबिटर देगा ठीक है जो यानि जो दुकानदार होगा तो सिंपल आपको क्या करना है यहां पर आपको कैस रखना है ठीक है यहां पर आपको कैस रख देना है और यहां पर सेंड्री डेबिटर आपका कौन है यह आपको देख लेना है तो सेंड्री डेबिटर हमारा कौन है तो बजरंग कंप्यूटर पार्ट से जैसे आप इंटर्प्रेश करेंगे ठीक है तो बजरंग प्यूटर पार्ट ये बिलिंग करेंगा कितने रुपया का तो 38 और 38 रुपया और 80 पैसे का ठीक है अब इस पर मत जाएगा क्योंकि यहां बजरंग computer parts जो दुकांदार है उसके अंदर current balance दिखा रहा है दस हजार दस हजार 609 रुपए 35 पैसे यह आपको यहां दिखा रहा है तो यह इसका गल्ला है ठीक है यह इसका गोदाम है यह payment को रखता है क्योंग एक दुकांदार में ऐसा नहीं है कि आपने जो product खरीदा है उसी का payment वो रखेगा एक दुकान में बहुत सारे रुपए भी रखे हो सकते हैं उसके अलग-अलग product के ठीक है तो इस पर आपको नहीं जाना है आपको यहां ध्यान देना है कि जो तुकांदार होगा वो बिल काटेगा और यानि जो सेंट्री डेबीटर होगा वो बिल काटेगा जितन रुपए डिव है उतना रुपए का काटेगा ठीक है तो 38 रुपए 80 पैसा हमारा क्या था डिव था डिव किया गया और यहां पर इंटर कर दिया जाएगा ठीक है कैसे वह एकांट पेमेंट लेना चाहता है तो अन एकांट पर इंटर प्रेस करेंगे और फिर यहां पर इं देखी है तो हम यहां end of list करेंगे दूसरा अगर रहेगा तो आपको डेबिटर को देख लेना है कि कौन सा डेबिटर आपका है उसके एक रोडिंग आप यहां पर सेलेक्ट करेंगे यहां end of list करना है और यहां simple way में इसको accept कर देना है ठीक है तो हम यहां पर क्या सीख है तो आप समझेगा डिस्पले डेबुक में जाके डीडी हम आए अब यहां देखिए यहां से आप समझेगा पहले देखिए पर्चेज है तो पर्चेज कितने रुपय का है अब उसके पास ड्यू कितना रहा गया तो 43,838 रुपया असी पैसा में 40,000 को माइनस कर देजिए तो रिसीप्ट यानि देखिए दुकांदार जो बजरंग है ठीक है जो बजरंग दुकांदार जो है कितने रुपय का बिल भेजा तो 3838 रुपय असी पैसा का ड्यू यानि बकाया वह पैमेंट मुझे क्या किया भेज दिया तो मैंने पैमेंट को एकसेप्ट कर लिया यह जो बिल है मेरे पास यह बिल आ गया ठीक है आप इसको एक्सपोर्ट करके बैक करके ठीक है इंटर करके PDF के थूरू आप इसको देख सकते हैं यानि दुकांदार जो है ऐसे ह चाहिए करके मुझे बिल जो है देखिए भेज देता है ठीक है इतना रुपया क्या है हमारा दिव है और यह जो क्यों करूँ गांगा तो यदि तेए अगले वीडू में पतesti कहाएं, ओरके की- कुझ do करना है, तब तक यह आप जरूर याद- रखेगा की रिसिप्ट यहनी बिलिंक तब वही करता है जो दुकांदार होता है ठीक है तो आपको तो सबसे पहले सेंड्री क्रेडिटर और सेंड्री डेबिटर का पहचान होना जरूरी है कि कौन सेंड्री क्रेडिटर है हमारा और कौन सेंड्री डेबिटर है हमारा ऐसा नहीं हो कि ग्राहक ही दुकांदार को बिल काट दे और दुकांदार ग्राहक से ही समान खरीदने लगे ठीक है ये चीज़ आपको ध्यान रखना है अगले वीडियो में मैं पैमेंट के बारे में बताऊंगा तब तक इसका आप प्रैक्टिस करेंगे ठीक है पूरा वीडियो को असकीप किये बिना ही पूरा देखेंगे ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए जर्नल, रिसीप्ट और पैमेंट क्योंकि ये जर्नल, रिसीप्ट, पैमेंट तीनों एक कॉम्बिनेशन है हमारे बिजनस का ठीक है क्योंकि जब आप रिटेल बिजनस करते हैं या हॉलसेल बिजनस करते हैं तो ये दोनों में ये चीज़ काम आता है आप एक छोटा सा कोई एक प्रोडक्ट एक सेंपू एक साबून भी अगर खरीदने के लिए जाते हैं तो उसमें भी ये तीन चीज होता है आप माल इसेंपू खरीदने के लिए किसी दुकान में ठीक है और दुकांदार आपको रॉप्य बिल भेझेगा आप क्या कीजिएगा आप उसे जाके पैमेंट कीजिए तो यह यह तीनों एक combination है बिजनस का ठीक है इसके बिना बिजनस नहीं सकता अब अगर बात अगर की जाए कि simple हम आते हैं पहले यहां अब अगर हम simple सी बात करें ठीक है simple सी बात करें तो E7 हो जाएगा हमारा billing f6 हो जाएगा पर्ची काटने और 5 हो जाएगा payment करना अब यह तीन चीज कभी कभी काम नहीं किया जाता है जब आप उधारी नहीं देते हैं किसी कस्टमर को यानि जब कोई गिराहक आपके दुकान में आके आपसे उधारी नहीं लेता है तो यह तीनों का काम ही नहीं है ठीक है यह तीनों का काम तभी पड़ता है जब आप कोई किसी भी दुकानदार से कोई प्रोडक्ट उधारी खरीदते हैं या वो ड्यू रह जाता है ठीक है अगर मान लीजिए चालें 43,000 अब यहां समझेगा थोड़ा सा अगर मान लीजिए 43,800 रुपया सी पैसा का समान मैंने खरीदा और मैंने इतना रुपया अगर एक ही बार में कस्टमर दुकानदार को अगर हम कैस कर दें तो वो क्यों मुझे बिल भेजےगा ज़़रनल क्यों करेंगा रिसीथ क्यों भेजएगा पैमेड क्यों करेंगे हम उसको क्योंकि मैंने एक पार वनटायं पेमेंट मैंने उसको कर दिया तो यह कभी-कभी यह थी जो है तो यह तीनों का ज़वरत आपको नहीं परेगा लेकिन अगर ड्यू रहता है तो आपको रिसिप्ट भी करना परेगा जर्नल भी करना परेगा और एफफाइब पैमेंट भी आपको करना परेगा नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द लेखे आऊंगा तब तक इसका प्रैक जल्द आपको नहीं थोपी देखव साईप परेगाइब करना लेका जब लेकाइब का अबरेगा सन भी को खवे लेकिना कर रहता है तो आपको लेकिना ज की साइब सोर्व चल में जल्द बैटन की समयों अजब की शोन सॉन यह तो